तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप जूट की बोरी बनाने का बिज़नेस शुरू कर सकते हो। इसी के साथ मैं बताऊंगा कि अगर आप ये manufacturing business डालते हो तो आपको किन-किन मशीनों की ज़रूरत होगी, कितना इन्वेस्टमेंट चाहिएगा और कितना प्रॉफिट मार्जिन आपको मिलता है। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत जो है वो कृषि प्रधान देश है और जो भी अपने किसान भाई हैं वो इन बोरियों का इस्तेमाल करके अपने तक ये लोग प्रोडक्ट पहुंचाते हैं। जैसे गेहूं हो गया, चावल हो गया, बाजरा हो गया, ज्वार हो गया, जो भी प्रोडक्ट खेतों में निकलता है वो इन्हीं बोरियों के द्वारा आता है। तो आप सोच सकते हैं कि इसकी मार्केटिंग, कस्टमर बेस कितना बड़ा है। अगर आप ये बिज़नेस शुरू कर सकते हैं तो कितना प्रॉफिट मार्जिन कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने बताया, गेहूं, चावल, खल, जो पशु आहार जो भी आता है वो सब इन बोरियों में आता है। तो अगर आप इनका व्यवसाय करते हैं, इसका बिज़नेस शुरू करते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट मार्जिन बना सकते हैं। अब बात करते हैं मशीन की। देखिए, दो तरीके की मशीन होती है, कुछ मशीनें पार्ट्स में आती हैं और कुछ पूरा प्लांट बना हुआ आता है। अगर वो पर्टिकुलर आप मशीन लेते हैं तो उसका खर्चा तीन से चार लाख आता है। अगर आप ये छोटी-छोटी मशीन लेते हैं तो पचास साठ हज़ार में भी ये बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एक फैब्रिक कटिंग मशीन चाहिए जो फैब्रिक को काटती है। जूट क्या होता है, जूट की पूरी ऐसे बने हुए बंडल आते हैं, मैं आगे आपको दिखाऊंगा, उनको कटिंग के लिए आपको ये मशीन चाहिएगी। इसी के साथ आपको हैवी ड्यूटी स्विंग मशीन चाहिए। कोई भी आप स्विंग मशीन खरीद सकते हो, सिलाई वाली मशीन जो हैवी ड्यूटी हो और वो उससे आपको सील के ये बोरियां तैयार करनी है। प्रोसेस क्या होती है, देखिए दो तरीके होते हैं। एक तो कंप्लीट जो सूतली आती है वो आपको मार्केट से खरीदनी होती है, या फिर इस टाइप के बंडल बने आते हैं जूट के, वो आपको जो जूट मटेरियल होता है वो आपको खरीदना रहता है। अगर आप जूट का मटेरियल खरीदना चाहते हैं तो इंडिया के अंदर जो वेस्ट बंगाल है जूट manufacturing में, जूट बनाने में बहुत आगे है, तो वहाँ से आपको सस्ते में मिल जाता है। अब बात करते हैं, जूट का मटेरियल तो खरीद लिया, उसके बाद आपको क्या करना है, मार्केट का सर्वे करना है, क्योंकि सर्वे से आपको पता चलेगा कि आपके आसपास किन बोरियों की, किन बैग्स की ज़रूरत है और उस प्रोडक्ट के हिसाब से, उसके वजन के हिसाब से आपको बैग होते हैं, जो बोरियां होती हैं वो बनानी पड़ती हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि अपनी कंपनी का नाम भी इस पर लिखवाते हैं और कुछ लोग बिना नाम के भी लेते हैं। जैसे कुछ खड़ वगैरह आती है वो ब्रांड के नाम से आती है, जैसे विजय लक्ष्मी ब्रांड खड़ या जो भी चूरी वगैरह या पशु आहार होता है वो अपने ब्रांड के नाम से बिकता है, तो उनके लोगो वगैरह लगा के भी आप बेच सकते हैं। दोस्तों इसका बहुत बड़ा मार्केट है, अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो अभी भी मौका है, क्योंकि बाद में बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां इस सेक्टर में आने वाली हैं और आप जूट का एक्सपोर्ट इंपोर्ट का भी बिज़नेस कर सकते हो। बहुत अच्छी मात्रा में लोग इंडिया से जूट उठाते हैं और दूसरे कंट्रीज़ में बेचते हैं। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। देखिए इन्वेस्टमेंट आपका जाता है ज़मीन पे, मटेरियल खरीदने पे, मशीन पे, स्टाफ पे। तो ये सब टोटल मिला के अगर मैं बात करूं तो 3 से 4 लाख रुपए में बिना मशीन लगाए, जो छोटी-छोटी मशीनें बताई थी मैंने, वो मशीनें आपको 40-50 हज़ार में आराम से मिल जाएगी। उन मशीनों से आप 3 से 4 लाख रुपए में आराम से शुरू कर पाएंगे। इसी के साथ अगर पूरा प्लांट लगाना चाहते हैं तो दस, 10 लाख के आसपास में आप ये प्लांट भी लगा सकते हैं। अब प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं तो प्रॉफिट मार्जिन आपकी परचेज पे डिपेंड करेगा। परचेज का मतलब ये हो गया कि आप जो भी, जो जूट का मटेरियल खरीदते हैं वो कितना सस्ता खरीदते हैं, इस पे डिपेंड करता है। इसी के साथ एवरेज कमाई मैं बताऊं तो 20 से 40% तक इस बिज़नेस में एवरेज कमाई कमाते हैं। तो दोस्तों ये था जूट की बोरी बनाने का बिज़नेस। आपको ये बिज़नेस कैसा लगा, इसी के संबंध में आपके कोई भी क्वेश्चन है तो वो आप मेरे से पूछ सकते हैं। इसकी लाइसेंस प्रक्रिया वगैरह मैं आगे आने वाले वीडियो में बता दूंगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।